दोस्तों, आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं गणित का एक महत्वपूर्ण टॉपिक ज्यामिति यानी कि geometry, और जिसमें हम जानेंगे कि कोण किसे कहते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो इनको जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर हमें सपोर्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि कोण किसे कहते हैं। तो जब दो किरणें एक ही अंत बिंदु से प्रारंभ होती है और उनके बीच जो झुकाव बनता है कोण कहलाता है। अब हम जानेंगे कि ये कितने प्रकार के बनते हैं। ये मुख्यतः छह प्रकार के होते हैं। एक शून्य कोण, दो न्यून कोण, तीन समकोण, चार अधिक कोण, पांच ऋजु कोण, छह प्रतिवर्ती कोण। और आपको बता दें कि इनके अलावा एक कोण और बनता है जिसे संपूर्ण कोण कहते हैं। तो अब हम एक एक कर इनको जानेंगे। हमारा पहला कोण है शून्य कोण। शून्य डिग्री का कोण शून्य कोण कहलाता है, अर्थात दो भुजाओं के मध्य झुकाव शून्य हो। हमारा अगला कोण है न्यून कोण। शून्य से नब्बे डिग्री के मध्य बनने वाले कोण न्यून कोण कहलाते हैं। हमारा अगला कोण है समकोण। नब्बे डिग्री के कोण को समकोण कहते हैं। हमारा अगला कोण है अधिक कोण। नब्बे तथा एक सौ अस्सी डिग्री के मध्य बनने वाले कोण अधिक कोण कहलाते हैं। हमारा अगला कोण है ऋजु कोण। एक सौ अस्सी डिग्री का कोण ऋजु कोण कहलाता है। हमारा अगला कोण है प्रतिवर्ती कोण। एक सौ अस्सी तथा तीन सौ साठ डिग्री के मध्य बनने वाला कोण प्रतिवर्ती कोण कहलाता है। हमारा अगला और अंतिम कोण है संपूर्ण कोण। तीन सौ साठ डिग्री का कोण संपूर्ण कोण कहलाता है।